यहाँ पे आप स्वराज देख के ये मतलब आपको लगता होगा कि ये कौन सा tractor है। स्वराज ने अभी भी ये tractor लॉन्च किया है और ये है Swaraj target 630 four by four, मतलब कि स्वराज ने जापानीज टेक्नोलॉजी के साथ मिलकर ये tractor बनाया है। ये जो tractor है वो 29 हॉर्स पावर का इंजन है। अगर हम इसके इंजन के सीसी की बात करें तो 1331 सीसी के इसका इंजन मिल जाता है। थ्री सिलेंडर आपको इंजन इसमें देखने को मिल जाता है। परंपरागत आप स्वराज के tractor की बात करो तो वो कुछ आपको ऐसे देखने को मिलता है, पर यह जो tractor है प्रॉपर अभी जो 2024 की टेक्नोलॉजी है उसी के साथ आपको देखने को मिल जाता है। ये जो tractor है वो मतलब ऐसे एक्सपेरिमेंटल स्वराज ने यहाँ पे इंडिया में निकाला है। और इसका केबिन भी आप देखोगे तो कार जैसा आपको यहाँ पे नीचे मैट्रेस देखने को मिलती है। ये देखिए तो पूरी पूरी रबरिंग आपको यहाँ पे मिलती है और देखोगे तो पूरा पूरा ऐसा फ्लैट सरफेस मिलता है। तो जो यहाँ पे ये मतलब जापानीज टेक्नोलॉजी है। और अगर आप सिंपल tractor की बात करो तो आपको यहाँ पे कुछ ऐसा देखने को मिलता है, ये इंडियन टेक्नोलॉजी है। तो उस तरीके का यहाँ आपको डिफरेंस देखने को मिलता है। अगर ब्रेक पैड भी देखोगे तो इसमें आपको ऐसी पैडिंग यहाँ पे देखने को मिलती है। ये एक्सेलेटर है, हमारे जो इंडियन होते हैं उसमें यहाँ पर आपको एक्सेलेटर देखने को मिलता है, यहाँ पर यहाँ पे एक्सेलेटर देखने को मिलता है। इस tractor का बोनेट खोलना है तो यहाँ पे आपको स्विच मिलेगी, इसको ऐसे खींचने से ये प्रॉपर ऊपर चला जाता है। यहाँ आपको हाइड्रोलिक ट्रक मिलता है, ये देखो तो आपको गैस ट्रक यहाँ पे देखने को मिलता है। तो प्रॉपर ऊपर ही रहता है, आपको मतलब ऐसा नहीं पकड़ के रखना है। और ये जैसे कि tractor है थ्री सिलेंडर आपको ये one three three one CC का आपको मिल जाता है। तो जो क्लीनर है वो पूरा पूरा अंदर मिल जाता है, एयर क्लीनर, और जो कूलेंट है वो पूरा पूरा रेडिएटर आपको अंदर ही मिल जाता है। तो अगर इंजीनियरिंग की बात करें तो ये जो कन्वेंशनल tractor है उससे थोड़ा आपको कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें यहाँ पे मिलेगी। तो उससे आप एक बात समझ सकते हो कि इसका जो सर्विस कॉस्ट है इससे थोड़ा हायर रहने वाला है। आगे आपको बोनेट यहाँ पे आपको बैटरी मिल जाती है, तो बैटरी का जो अंदर ही आपको प्लेसिंग मिल जाती है, तो चोरी होने की कोई मतलब संभावना नहीं है। और <laughs> इसको ऐसे बंद कर दोगे तो इस तरीके से बंद हो जाता है। अभी इस tractor को आप देखोगे तो आपको लगेगा कि भाई इसका एग्जॉस्ट कहाँ है, तो इसका एग्जॉस्ट ही बोनेट के अंदर ही आपको मिल जाता है। ये देखिए तो इसको अंदर ही आपको आ जाता है, ये ऐसे बाहर नहीं निकलता। तो आपको जो ये पहले तो विजिबिलिटी काफ़ी है कि अच्छी हो जाती है, और जो इसका धुआं है वो इस जाली से निकल जाता है, और जो गर्मी इंजन की वो भी इस जाली से निकलती है। और इसको ऊपर लिखा भी गया है कि हॉट है, मतलब गर्म है सारी चीज़ें, तो इसको अड़ना नहीं है। अभी ये tractor स्टार्ट है, अभी इसको बंद करना है तो आपको इसमें किलिंग स्विच नहीं मिलती। इसमें क्या होता है कि कार जैसा है, इसको ऐसा बंद कर दिया तो ये बंद हो जाता है, तो उस तरीके की यहाँ पे सिस्टम मिलती है। इस tractor में जनरली आपको फोर बाई फोर सिस्टम देखने को मिलती है। अब ये जो सिस्टम है इसमें आपको यहाँ पे जो आगे पावर स्टीयरिंग देखने को मिलता है। अभी क्या है कि इस जो tractor है इसमें आपको एम आर एफ के टायर सेट आपको देखने को मिलता है। आगे की टायर की बात करें तो आपको यहाँ पे 12 इंच के टायर देखने को मिलते हैं, और पीछे की बात करें तो आपको यहाँ पे 20 इंच के टायर देखने को मिलते हैं। अगर टायर की क्वालिटी की भी बात करें तो आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छी क्वालिटी के टायर देखने को मिल जाते हैं। इस tractor की फ्यूल टैंक की बात करें इसमें आपको 25 लीटर का फ्यूल टैंक यहाँ पे देखने को मिलता है। और टारगेट की वेट की बात करें तो आपको 975 किलो का ये प्रॉपर आपको tractor देखने को मिलता है। नियर टू टन आपको यहाँ पे tractor की वेट इसका देखने को मिलता है। और अगर इसके इंजन की पर्टिकुलर बात करें तो सी आर डी आई इंजन होता है, तो जनरली ये फ्यूल इंजेक्टर होता है इसमें, तो आपका ये कार्बोरेटर वाला सीन नहीं होता। तो इसका जो इंजन है वो मतलब आपको थोड़ा बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। जनरली मेंटेनेंस होता है वो जनरली इस tractor से थोड़ा ज़्यादा रहता है। इस tractor में आपको फोर व्हील ड्राइव सिस्टम मिल जाते हैं, तो इसको आपको एंगेज और डिसएंगेज करना है तो आपको यहाँ से आप कर सकते हो। और इसमें जो हाइड्रोलिक का वाल है वो यहाँ आपको देखने को मिलता है।
और ऐसे आपको यहाँ पे पार्किंग ब्रेक मिल जाते हैं। ये देखिए प्रॉपर इसका फंक्शन है, बहुत ही अच्छी वाली यहाँ से फील आ रही है। अगर इसी गियर की बात करें ना तो इसमें आपको जनरली आपको दो तरह के जो ये जो कन्वेंशनल जो ये सारे जो tractor होते हैं, इसमें आपको दो तरह के स्पीड मिलते हैं, पर इसमें आपको हाई, लो और मीडियम तीन तरीके के स्पीड मिलते हैं। ये देखो तभी ये हाई पे, ये न्यूट्रल हो गए, और ये एम एम मतलब इसका मीडियम होता है और ये लो होता है। तो चलो लो में नहीं चला तो आप मीडियम में चला सकते हो, और न्यूट्रल हो गए और हाई, तो उस तरीके का यहाँ पे सारा सिस्टम रहता है। ये जो जनरली वो बहुत ही नेक्स्ट लेवल टेक्नोलॉजी होती है। और PTO की बात करें तो इसमें आपको Electric PTO मिलता है। जनरली इलेक्ट्रिकली वो मतलब चलता है, ऐसा नहीं कि वो इंजन से चलता है <laughs> तो उस तरीके से रहता है। तो ये देखो तो यहाँ पे 540 इकोनॉमी, न्यूट्रल और 540 दो तरीके का आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आपको क्वेश्चन होगा कि PTO को ऑन करना है तो कैसे करें, तो यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे स्विच आपको देखने को मिलता है। ये जो स्विच है इसको यहाँ पे ऐसे ऑफ है अभी, इसको ऐसे प्रेस करना है और ऐसे चलना है, तो तब जाके ये 540 में चला जाएगा। और यहाँ पे जो भी आप सिलेक्ट करोगे वो उस तरीके से यहाँ से चल जाएगा। और ये जो एक्सेलेटर है वो तो आपको पता ही है। इस tractor के क्लच की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा आपको लाइट वेट क्लच मिलता है। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा आसानी से आप प्रेस कर सकते हो। ब्रेक की भी बात करें तो वो भी काफ़ी यहाँ पे रिस्पॉन्सिव ब्रेक देखने को मिलते हैं। और एक्सेलेटर आपको यहाँ पे साइड में देखने को मिलता है, ये देखिए। अभी ये जो tractor है इसमें आपको इलेक्ट्रिक यहाँ पे PTO देखने को मिलता है। इसमें आपको 24 हॉर्स पावर यहाँ पे आपको PTO में देखने को मिलता है। और ये जो PTO जनरली आपको इलेक्ट्रिकली मतलब ये मिलता है, तो इंजन से पावर नहीं लेता पर ये इलेक्ट्रिकली वो रन होता है। हाइड्रोलिक्स की बात करें तो आपको 3 पॉइंट यहाँ पे हाइड्रोलिक्स मिल जाता है। और अगर इसकी क्षमता की बात करें तो ये आपको 980 किलो तक ये ऊपर लिफ्ट कर सकता है, जो कि काफ़ी एक अच्छी बात है। और यहाँ पे हुक भी देखोगे तो इसको आप ऊपर नीचे कर सकते हो। ये जैसे कि है तो इसको निकालोगे, ऐसे निकालोगे और इसको ऊपर नीचे आप यहाँ पे अपने हिसाब से कर सकते हो। अब इस tractor के यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो आपको यहाँ पे आरपीएम का मिल जाता है, यहाँ 3500 का आरपीएम, और यहाँ आपको फ्यूल देखने को मिल जाता है, और यहाँ आपको कूलेंट कितना इसका हीट हो और वो सारी चीज़ें, और यहाँ पे आपका कितना घंटा ये चला है मैं आपको दिखा देता हूँ, कितना घंटा आपका चला है वो यहाँ पे आपको दिखा देता है। ये ऊपर का कवर है, जैसा कुछ यहाँ पे ऐसे ऊपर नीचे रहता है, और ऐसा कुछ इसका स्टीयरिंग व्हील रहता है। स्टीयरिंग व्हील की साइज़ अगर देखा जाए तो काफ़ी मतलब सही है, मतलब पकड़ में भी काफ़ी सही लग रहा है। और इसके हॉर्न देखोगे तो कुछ ऐसा चलता है, कार जैसा लिटरल इसका हॉर्न लगता है। और यहाँ पे जैसे देखा जाए तो आपका जो हेडलाइट और सारी सारी चीज़ें जो मतलब सिंपल tractor में आती है वही यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। यहाँ साइड में आपको गियर देखने को मिलते हैं और यहाँ आपको जो हाइड्रोलिक्स कंट्रोल देखने को मिलता है। और अगर पीछे की बात करें तो पीछे को आपको लुक कुछ यहाँ पे ऐसा देखने को मिलता है। यहाँ आपको टेल लाइट देखने को मिलती है और ऐसा आपको टॉपलिंग यहाँ पे। और ये देखो तो ऐसी एलईडी लाइट, ऐसी एलईडी लाइट आपने कभी नहीं देखी होगी। ये जो एलईडी लाइट है वो मतलब अगर हम ये इस tractor की बात करें तो इसमें आपको हेलोजन हेडलाइट मिलती है। यहाँ पे देखा तो ये जो हेलोजन होती है, पर इसकी बात करें तो यहाँ आपको एलईडी लाइट मिलती है, तो इसका जो प्रकाश है वो भी काफ़ी ज़्यादा आगे तक जाता है। अगर इसके प्राइसिंग की बात करें तो आपको 6 लाख में ये ऑन रोड पड़ जाता है। अगर इसकी लोन की भी बात करें तो आपको मतलब 1 लाख डाउन पेमेंट भरना पड़ेगा और जो सारे के सारे वो आपकी बैंक की लोन हो जाती है। तो प्राइसिंग की बात करें थोड़ी हायर साइड में रहती है, मतलब जनरली आप कभी कभी इसमें बड़ा tractor भी ले आते हो, पर उस तरीके से सिस्टम इसकी देखें तो काफ़ी आपको बढ़िया देखने को मिलती है। और जापान इस पूरी पूरी टेक्नोलॉजी आप चला के देखोगे ना इस tractor को, फिर आपको लगेगा कि भाई जो इंजन है वो काफ़ी आपको यहाँ पे स्मूथ देखने को मिलता है।
और जो सारे सारे सिस्टम है वो थोड़ी इंटरनेशनल वाली थोड़ी यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अब इस छोटे से tractor में आपको तीन तीन स्पीड आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं और जो क्वालिटी है इसमें दी गई है वो काफ़ी यहाँ पे सही देखने को मिलती है। जो सीट है वो भी इसका कंफर्ट काफ़ी सही है। तो उस तरीके का सारा सारा सिस्टम रहता है। तो आपको और भी माहिती चाहिए इस tractor के बारे में तो मैं शोरूम का नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ पर आप कॉल जाकर आपको पूछ सकते हो। तो thank you so much for watching this video. If you like this video then do subscribe my channel. I will meet you next video. Bye bye and take care guys.